भारत की आर्थिक मंदी को खत्म करेंगे मोदी सरकार के 10 बड़े कदम। दोस्तों, स्वागत है आपका Namaste india news में। मैं हूं आपका दोस्तों नवीन शर्मा। हम बात कर रहे हैं दोस्तों मोदी सरकार के बड़े फैसलों के बारे में। चलिए जान लेते हैं इस अपडेट को जल्दी से। दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले कहना चाहूँगा, आपने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब करें, वो बेल आइकन अवश्य दबाएं जिससे अपडेट रहें आप देश की सभी कैटेगरी की अपडेट एवं अलर्ट खबरों से। चलते अपडेट की ओर, जान लेते हैं कौन से वो बड़े कदम हैं जो मोदी सरकार के हैं जिनका सीधा फायदा होगा आपको। दोस्तों, आर्थिक मंदी पर प्रहार करने का प्लान मोदी सरकार बना चुकी है और 10 बड़े कदम उठा चुकी है। केंद्रीय वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण ने आर्थिक मंदी पर प्रहार करने वाले कई कदमों का ऐलान किया है। साथ ही भारत की मंदी की दूसरे देशों से तुलना करते हुए देशवासियों को मायूस न होने की वजह भी बताई है। बाकी देशों की तुलना में भारत की आर्थिक स्थिति अच्छी है। देश में लगातार आर्थिक सुधार के काम हुए हैं। रेपो रेट काम होते ही घटेगी ब्याज दरें। केंद्रीय वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण ने शुक्रवार को आर्थिक मंदी के हालात पर देश को संबोधित करते हुए कहा कि इससे निपटने के लिए उठाए गए कदमों से अवगत कराया और वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण बाजार में आई सुस्ती को दूर करने और अर्थव्यवस्था को दुरुस्त करने का ब्लूप्रिंट लेकर देश के सामने आई हैं। निर्मला सीतारमण ने इस दौरान उन्होंने अलग अलग सेक्टर से उद्योग और आम आदमी की मंदी से राहत देने वाली कई घोषणाएं की। वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण ने आर्थिक मंदी पर प्रहार करने वाले कई कदमों का ऐलान किया। साथ ही भारत की मंदी की दूसरे देशों से तुलना करते हुए देशवासियों को मायूस नहीं होने की वजह भी बताई। पहला है दोस्तों, वित्त मंत्री ने कहा है कि बैंकों ने तय किया है कि अब आरबीआई द्वारा रेपो रेट में की गई कटौती का फायदा सीधे ग्राहकों को दिया जाएगा। इसका असर ये होगा कि ग्राहकों को अब होम और ऑटो लोन में सस्ते मिलेंगे। ऑटो सेक्टर में छाई मंदी को दूर करने के लिए नॉन बैंकिंग फाइनेंसिंग कंपनियां यानी एनबीएफसी पर आधार केवाईसी के आधार पर लोन दे पाएंगी। सरकार ने सरकारी विभागों द्वारा वाहनों की खरीदी पर लगी रोक को हटा दिया है। सरकार ने नए वाहनों के रजिस्ट्रेशन फीस में इजाफे को भी जून 2020 तक के लिए टाल दिया है। नकदी की कमी को दूर करने के लिए हाउसिंग प्रोजेक्ट को पूंजी मुहैया कराने के लिए नई संस्था बनेगी, जिसका ऐलान जल्द ही होने वाला है। हाउसिंग फाइनेंस कंपनियों की कैश लिक्विडिटी बीस हज़ार करोड़ रुपए से बढ़ाकर तीस हज़ार करोड़ कर दी जाएगी। वहीं जीएसटी रिफंड में देरी से पैसों की कमी झेलने वाले कारोबारियों को राहत देते हुए ऐलान किया गया है कि अब जीएसटी रिफंड का भुगतान 30 दिन के अंदर किया जाएगा। मंदी से निपटने के लिए केंद्र सरकार बैंकों से सत्तर हजार करोड़ रुपए की पूंजी डालेगी, जिससे बैंक अब ज़्यादा से ज़्यादा लोन दे पाएंगे। सरकार ने बजट के दौरान सुपर रिच सेक्शन पर बढ़ाए गए सरचार्ज को भी वापस लेने का फैसला किया है। वहीं सरकार ने लॉन्ग और शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन पर बजट में बढ़ाए गए सरचार्ज को भी वापस ले लिया है। इंफ्रास्ट्रक्चर सेक्टर के लिए 100 लाख करोड़ का पैकेज दिया गया है। इस सेक्टर के कामकाज पर नजर रखने के लिए स्पेशल टास्क फोर्स बनाई जाएगी। तो दोस्तों, मोदी सरकार ने यह 10 बड़े फैसले या हम कह सकते 10 बड़े घोषणाएं की है, जिनका सीधा फायदा होगा भारत की आर्थिक स्थिति को। जल्द ही आर्थिक स्थिति सुधार के लिए और अन्य फैसले ले सकती है मोदी सरकार। तो बने रहें Namaste india news के साथ पल पल की देश की सभी बड़ी अपडेट एवं अलर्ट खबरों को तुरंत प्राप्त करने के लिए।